नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं रिलायंस इंडस्ट्रीज़ की। आप देख सकते हैं कि जो चार्ट लगाया हुआ है वो हमने रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का लगाया हुआ है। इसकी जो अभी लास्ट रेट प्राइस चल रही है वो तेईस सौ सैंतीस के आसपास चल रहा है। इसको आज हमने बाइंग के लिए देखा है क्योंकि इस स्टॉक में आप देख सकते हैं अगर शॉर्ट टर्म के लिए आप इस स्टॉक को रखना चाहते हैं तो ये आपको बहुत बड़ा रिटर्न दे के देने वाला है। और इसका जो सपोर्ट है और रजिस्टेंस इसको हम देखने वाले हैं और कब ये अच्छा मोमेंटम देगा इसकी भी बात करने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि यह वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो आप अभी चार्ट देख सकते हैं। इस चार्ट में आप ये साफ-साफ देख सकते हैं इसने अपने एक, एक दिन पिछले लो की हमेशा रिस्पेक्ट की है और ये अपना ट्रेंड अभी ब्रेक नहीं किया है और इसने इस लेवल पे ब्रेकआउट लिया है। ब्रेकआउट कैसे लिया है ये हम कंफर्म बताते हैं आपको, क्योंकि आप इसमें देख सकते हैं जब ये डाउन ट्रेंड चल रहा था डेली टाइम फ्रेम पे, ये बड़ा डाउन ट्रेंड चला है इसमें, और जब इसने इस लेवल के ऊपर स्टार्ट ओपन हुआ है तो इसी लेवल ने सपोर्ट किया है, जैसा कि हर स्टॉक में या फिर बैंक निफ्टी में भी आपने देखा होगा, निफ्टी फिफ्टी में भी देखा होगा कि कोई रेजिस्टेंस लेवल होता है, अगर उस रेजिस्टेंस लेवल के ऊपर मार्केट ओपन होता है और जब वह स्टॉक उसी लेवल पे आता है रेजिस्टेंस के आसपास, तब वह लेवल एक सपोर्ट का काम करता है। जब वह सपोर्ट का काम करता है तब हमें ये कंफर्म हो जाता है कि इसका ब्रेकआउट रियल हुआ है। और आप इधर पे भी देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से ही इस लेवल पे बार बार सपोर्ट किया है इस लेवल पे रिलायंस इंडस्ट्रीज़ को इस रेजिस्टेंस ने इस लेवल पे इसका सपोर्ट रहा है जब ये ट्रेड कर रहा था। और इसने एक चीज़ और साफ-साफ देख सकते हैं आप इधर पे चार्ट में कि इसने अपने पिछले लो की हमेशा रिस्पेक्ट की है, अभी तक इसने अपने लो को ब्रेक नहीं किया है और नए हायर हाई लगाते हुए ऊपर की तरफ जा रहा है। लेकिन इस लेवल पर ब्रेक किया था, लेकिन इस लेवल पर ब्रेक नहीं किया है और वापस से ऊपर की तरफ निकल गया है। और इसकी जो अभी प्राइस चल रही है वो तेईस सौ सैंतीस रुपये चल रही है। और जब इस प्राइस के ऊपर निकलना स्टार्ट करेगा तब आपको एक बड़ी तेज़ी से ऊपर की तरफ जाता हुआ दिखेगा रिलायंस का स्टॉक। तो अगर आप इसको बाइंग करना चाहते हैं तो आप इसको बाय करके रख सकते हैं और आपका जो इस, इसका आपका स्टॉप लॉस रख सकते हैं इसमें, वो इस लेवल के आसपास या फिर इसके नीचे रख सकते हैं और आप अपने इस हिसाब से अपने स्टॉप लॉस को रख सकते हैं। अगर आप इधर पर रखना चाहते हैं तो इधर पे भी रख सकते हैं, क्योंकि परफेक्ट स्टॉप लॉस ही आपको अच्छा रिटर्न दे के जा सकता है, क्योंकि इधर पर रेजिस्टेंस है और जब ये रेजिस्टेंस ब्रेक होगा तो आपको ज़रूर अच्छा रिटर्न देखने को मिलेगा। तो अगर आप शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉक रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।